बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस नए वर्ष के अंदर। आज हम पढ़ेंगे कक्षा चार का विषय हिंदी। हिंदी में हम पहला पाठ पढ़ेंगे कबूतर और मधुमक्खियाँ, जो आपकी है चित्रकथा। यहाँ एक मधुमक्खी है और क्या है आपका यहाँ पर एक कबूतर है, उस पर आधारित कहानी है। अब चित्रकथा क्यों कहा है? क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये चित्र पर आधारित कथा है। देखो, पहले में दिखाई दे रहा ये मक्खी क्या हो रही है? पानी में डूब रही है। ये मधुमक्खियों का छत्ता है और यहाँ पर कबूतर एक पत्ते को उस पर गिराकर उसको बचा रहा है, उसकी मदद कर रहा है। और यहाँ पर शिकारी कबूतर को मारने आ रहा है तो मधुमक्खियाँ इस शिकारी को काटती और कबूतर की मदद करती। तो ये आपकी क्या है, एक चित्रकथा। चित्रकथा मतलब एक चित्र पर आधारित क्या है, कहानी है। और ये कहानी में आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ से आपका प्रथम सत्र का ये नया अभ्यासक्रम शुरू होता है। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ एक, कबूतर और मधुमक्खियाँ, चित्र कथा। देखो, नदी के किनारे एक पेड़ था। हमने चित्र में देखा था नदी के किनारे पर क्या था, एक पेड़ था। पेड़ पर मधुमक्खियों का छत्ता था। हमने देखा था, पेड़ देखा था, उस पेड़ पर क्या था, मधुमक्खियों का छत्ता था या नहीं था? देखो, मैं फिर से आपको एक बार बता देती हूँ। ये देखिए, ये पेड़ है, ये नदी के किनारे है और उस पर क्या है, एक छत्ता है। ठीक है, छत्ते में बहुत सी मधुमक्खियां रहती है। आपको पता है ना कि छत्ते के अंदर एक मक्खी नहीं होती, बहुत सारी मधुमक्खियां होती है। उनमें एक रानी मधुमक्खी भी थी और उसके अंदर क्या था, एक रानी मधुमक्खी होती। रानी मधुमक्खी का काम होता है अंडे देना और सबका बताना क्या काम करना। एक दिन की बात है, अब कहानी शुरू हो रही है तो एक ऐसा दिन आया, उस दिन की बात है। रानी मधुमक्खी छत्ते से बाहर निकलते ही नदी में गिर गई। जैसी रानी मधुमक्खी अपने छत्ते से बाहर आई तो वो क्या हो गया, निकलते ही वो हमने देखा था ना चित्र में, नदी पर क्या हो गई, गिर गई। उसने पानी से निकलने का बहुत प्रयत्न किया, उसने उस नदी से बाहर निकलने का बहुत प्रयत्न, प्रयत्न मतलब प्रयास किया, वह निकल ना सके, लेकिन वह निकल नहीं सकी। क्यों? क्योंकि उसके पंख गीले हो गए थे। वह नदी की धार में बहने लगी। अब नदी की जो धारा होती है, आपने देखा है ना, नदी की धारा देखो कुछ इस तरह से होती है, मैं आपको बताती हूँ। ये पानी जा रहा है तो ऐसी ऐसी धाराएं जाती है, तो उस धारा के अंदर वो बहने लगी। नदी के किनारे एक कबूतर पानी पी रहा था। अब नदी के किनारे हमने पेड़ पर बैठा हुआ कबूतर देखा था, वो नीचे आकर क्या कर रहा था, उस नदी का पानी पी रहा था। आपने देखा ना, जंगल में तो ऐसे ही पशु पक्षी पानी पीते हैं। उसने रानी मधुमक्खी को पानी में झटपटाते हुए देखा। उसने देखा कि ये रानी मधुमक्खी तो पानी में झटपटा रही है मतलब ऐसे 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 कर रही है। जैसे आप यदि पानी, आपको तैरना नहीं आता तो पानी में गिरते तो हमको कैसा होता है। उसे मधुमक्खी पर बहुत दया आई और उसको दया आई। वह उसे बचाने का उपाय सोचने लगा। अब उसने सोचा कि मैं इनकी कैसे सहायता करूँ, इनकी मदद कैसे करूँ, इनको कैसे बचाऊँ, ऐसे करके वो उनका उपाय सोचने लगा। अचानक उसे एक उपाय सूझा। अचानक से उसको एक तरकीब याद आई। वह तेजी से उड़कर पेड़ के नीचे पहुँचा और वो तेजी से उड़ा और पेड़ के नीचे पहुँचा। पेड़ के नीचे सूखे पत्ते थे और पेड़ के नीचे क्या थे? बहुत सारे सूखे पत्ते। आपने देखा है ना, पेड़ के नीचे बहुत सारे पत्ते गिरे हुए होते हैं। कबूतर ने एक पत्ता अपनी चोंच में दबाया और नदी के किनारे किनारे उड़ने लगा। अब उसने क्या किया, कबूतर के तो पाँव से तो नहीं, लेकिन चोंच में उसने उसको ले लिया और नदी का जो किनारा था उसके साथ साथ वो उड़ने लगा। कुछ ही दूर उसे रानी मधुमक्खी दिखाई दी। क्यों? क्योंकि रानी मधुमक्खी पानी के साथ आगे जा रही थी। उसने पत्ता मधुमक्खी के बिल्कुल आगे डाल दिया। अब उसने क्या किया, उस पत्ते को जो मधुमक्खी थी उसके जस्ट आगे डाल दिया। देखो जैसे यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, इस कबूतर ने देखो इस चित्र में इस पत्ते को मधुमक्खी के आगे डाल दिया। मधुमक्खी पत्ते पर चढ़ गई और डूबने से बच गई। अब मधुमक्खी उस पत्ते पर चढ़ गई और डूबने से क्या हो गई, बच गई। कबूतर कुछ देर तक पत्ते के साथ साथ उड़ता रहा। उसने देखा कि मधुमक्खी तो बिल्कुल हिलती डुलती नहीं। अब देखो वो पत्ता जैसे जैसे आगे जा रहा था, पत्ता भी पानी से हल्का होता है तो आगे ही जाएगा। उसने देखा कि वो मधुमक्खी ना तो हिल रही है ना डुल रही है। वह सोचने लगा क्यों ना मैं यह पत्ता पेड़ के नीचे ले जाकर रख दूँ। फिर उसने सोचा चलो मैं इस पत्ते को ऐसे तो वो आगे चली जाएगी, तो उसने उस पत्ते को उठाया और पेड़ के नीचे रख दिया। उसने पानी में अपनी चोंच डुबोई और पत्ता चोंच में दबाकर पेड़ के नीचे ले गया जहाँ उसका छत्ता था। कुछ देर तक वह बा, वह बात की प्रतीक्षा करता रहा कि मधुमक्खी हिलती डुलती है या नहीं, और कुछ देर तक वो प्रतीक्षा करता रहा। प्रतीक्षा करना मतलब इंतज़ार करना। जैसे आप भी देखते हो ना, यदि कोई डूब गया हो व्यक्ति, उसको बाहर निकालते हैं पानी में से, तो वो क्या करते हैं, उस व्यक्ति को देखा जाता है ना कि वो हिल रहा है या नहीं हिल रहा है, इस बात का उसमें ध्यान दिया जाता है। तो वैसे कबूतर ने भी इस बात को ध्यान देगा कि भाई वो हिल रही है या नहीं हिल रही। कुछ देर तक रानी मधुमक्खी कुछ हिलने लगी और थोड़ी देर बाद ही क्या हुआ, रानी मधुमक्खी अपने आप हिलने लगी। वह धीरे धीरे पत्ते पर चल, चलने भी लगी और वो धीरे धीरे उस पत्ते पर चलने लगी। उसने कबूतर की ओर देखा, फिर उसने देखा कबूतर है। कबूतर को विश्वास हो गया कि अब मधुमक्खी बच गई। अब उसको विश्वास हो गया था पूर्ण रूप से कि भाई मधुमक्खी क्या हो गई है, बच गई है। रानी मधुमक्खी धीरे धीरे उड़कर अपने छत्ते में चली गई। अब रानी मधुमक्खी क्या हुई, धीरे धीरे उड़ी और अपना जो छत्ता था उसका उस पर चली गई।
रानी मधुमक्खी के छत्ते में ना होने से सभी मधुमक्खियाँ परेशान थी, है ना? अब देखो, एक राजा और एक रानी जब अपने प्रजा के सामने नहीं आते तो सबको डर लग जाता है। उसके लौट आने से सभी को बड़ी प्रसन्नता हुई और जैसी रानी मधुमक्खी आ गई तो सभी को क्या हुई? बहुत प्रसन्नता हुई। प्रसन्नता का मतलब क्या है? खुशी हुई। एक दिन एक शिकारी उधर आया। हमने चित्र में देखा था एक आदमी शिकारी मतलब जो पशु पक्षियों को पकड़ता है। नदी के किनारे घूम घूम कर चिड़ियों, चिड़ियाओं का शिकार करने लगा और चिड़ियों का वो क्या करने लगा? शिकार करने लगा। उसके भय से सभी पक्षी इधर उधर उड़ने लगे। देखो, जैसे ही शिकारी आता है तो सब ची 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 करते और इधर उधर चले जाते हैं। किसी को अब पिंजरे में बंद रहना अच्छा थोड़ा ना लगता है। जिस कबूतर ने रानी मधुमक्खी को बचाया था वह भी उड़ता हुआ उसी पेड़ के पास आ गया जहाँ मधुमक्खियों का छत्ता था। वो कबूतर वहाँ आया। कौन सा कबूतर? जिसने रानी मधुमक्खी की सहायता की थी। डर के मारे वह पेड़ के पत्तों में छुप गया। रानी मधुमक्खी ने उस कबूतर को देखा तो तुरंत मधुमक्खियों से कहा। फिर रानी मधुमक्खी ने उसको देखा कि ये कबूतर इधर ऐसे कैसे ना मतलब छुप रहा है ऐसा, हमें किसी भी तरह इस कबूतर की रक्षा करनी चाहिए। बोले मेरी उसने रक्षा की थी तो हमें भी इसकी रक्षा करनी चाहिए। रानी मधुमक्खी की बात सुनते ही कई मधुमक्खियां छत्ती से निकल गए, बहुत सारी मधुमक्खियां। उधर शिकारी ने कबूतर को देख लिया था। अब शिकारी ने पत्तों के पीछे छुपे हुए उस कबूतर को भी देख लिया। वह उसकी ओर निशाना साध ही रहा था कि मधुमक्खियां तेजी से उसकी ओर झपटी। झपटी मतलब उसको काटने के लिए दौड़ी, जैसे ही वो तीर से शिकार करने लगा। उन्होंने शिकारी को कई जगह काट लिया। शिकारी घबरा गया और उसका निशाना चूक गया। अब शिकारी घबरा गया क्यों? क्योंकि मधुमक्खी काट दी तो बहुत दर्द होता है। कबूतर ने भय के मारे अपनी आंखें बंद कर ली। अब कबूतर को डर लग रहा था, उस कारण उसने अपनी आंखों को बंद कर लिया। थोड़ी देर बाद उसने अपनी आंखें खोली तो देखा शिकारी अपना सिर पटक पकड़कर बैठा है। थोड़ी देर बाद जब उसने अपनी आंखें खोली तो उसने क्या देखा कि शिकारी जो है वो अपना सिर पकड़कर क्या है बैठा है। उसे कुछ मधुमक्खियां पेड़ की ओर आती दिखाई दी और उसने देखा कि कुछ मधुमक्खियां वहां आई है। कबूतर सब कुछ समझ गया और कबूतर उन मधुमक्खियों को देखकर समझ गया कि इन मधुमक्खियों ने ही मेरी सहायता की है। उसने मधुमक्खियों की ओर देखा और मन ही मन उनको धन्यवाद दिया। मधुमक्खियों की ओर देखा और उनको क्या किया, धन्यवाद दिया। जैसे आपकी कोई सहायता करता है तो आप उनको धन्यवाद कहते हो या नहीं? तो आपको मज़ा आया इस कहानी में कि कैसे कबूतर ने पहले मधुमक्खी की मदद की और मधुमक्खी ने फिर कबूतर की। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि हमें भी दूसरों की सहायता करनी चाहिए ताकि विपत्ति के समय वो भी हमारी सहायता करे। आपको इतना समझ में आया? अब हम इस पाठ का स्वाध्याय करेंगे।
अब देखो, स्वाध्याय है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में दीजिए। मधुमक्खियों का छत्ता कहाँ था? तो मधुमक्खियों का छत्ता नदी के किनारे एक पेड़ पर था। कबूतर ने रानी मधुमक्खी की मदद कैसे की? तो कबूतर ने रानी मधुमक्खी की मदद सूखा पत्ता डालकर की। सभी मधुमक्खियाँ परेशान क्यों थी? क्योंकि रानी मधुमक्खी छत्ते में नहीं थी। शिकारी नदी के किनारे क्यों आया? शिकारी शिकार करने आया था। कबूतर पेड़ के पत्तों में क्यों छुप गया? शिकारी से बचने के लिए। अब है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। रानी मधुमक्खी ने दूसरी मधुमक्खियों से क्या कहा? तो देखो, हमने यहाँ देखा था, ये रहा देखो उसका उत्तर। मधुमक्खियों से कहा, किसने रानी मधुमक्खी से हमें किसी तरह इस कबूतर की रक्षा करनी चाहिए, ये बात कही। फिर है, मधुमक्खियों ने कबूतर की सहायता कैसे की? तो आपको लिखना है, देखो यहाँ पर तेजी से उसकी ओर लपटी और उसको जगह जगह से काट लिया। इस तरह शिकारी को कई जगह काट कर उन्होंने उसकी मदद की। उसके बाद है, कोष्टक में दिए गए शब्दों से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थान पूरे करने। तो देखो, शिकारी, प्रयत्न, चोंच, मधुमक्खियां, प्रतीक्षा, भय। तो देखो, पेड़ पर डैश का छत्ता था, तो पेड़ पर किसका छत्ता था? मधुमक्खियों का। रानी मधुमक्खी ने पानी से निकलने का डैश किया, डैश मतलब प्रयत्न किया। कबूतर ने एक पत्ता अपनी डैश में दबाया, कबूतर ने किस किसमें अपना पत्ता दबाया था? चोंच में। डैश के मारे कबूतर अपनी आंखें बंद कर ली, किसके? भय। भय को हम दूसरा क्या नाम कह सकते हैं? डर। डैश ने कबूतर को देख लिया, किसने? शिकारी ने। कबूतर रानी मक्खी कबूतर रानी मधुमक्खी के हिलने डुलने की प्रतीक्षा कर रहा था। कारण, अब हमको यहाँ कारण देना है कि क्यों, किसने क्या किया। कबूतर ने एक पत्ता अपनी चोंच में दबाया, क्योंकि वो क्या करना चाहता था? उस डूबती मधुमक्खी को बचाना चाहता था, उसे छत्ते पर रखना चाहता था, उसे भूख लगी थी, उसे मधुमक्खी, डूबती मधुमक्खी को बचाना था। फिर देखो, मधुमक्खी तेजी से शिकारी पर झपटी, क्योंकि वे कबूतर को क्या करना चाहती थी? बचाना चाहती थी। निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। पर्यायवाची शब्द लिखने हैं यहाँ पर आपको समान, जैसे दिन को हम दिवस कह सकते हैं, पानी मतलब जल, प्रयत्न मतलब प्रयास, प्रतीक्षा इंतजार, भय डर, पेड़ वृक्ष, उपाय तरकीब, मदद सहायता, आंख मतलब नयन या चक्षु। आप दोनों में से कोई एक लिख सकते हैं। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द है, जैसे अपनी तो पराई, प्रसन्न अप्रसन्न, एक अनेक, बाहर तो अंदर, नीचे तो ऊपर। विलोम शब्द लिखना है, ऑपोजिट। दिन रात, विश्वास अविश्वास, आगे तो पीछे, पास तो दूर। अब देखो यहाँ पर कुछ शब्द ऐसे दे रखे हैं जो आपको एक जैसे दिखाई देंगे, जैसे मक्खन तो मक्खी, रत्न प्रयत्न, वैसे ये आपका बहुवचन है। क्या है बच्चों यहाँ पर? एक वचन और बहुवचन। जब एक होता है तो हम एक चीज, बहुवचन दो होते हैं उससे अधिक तो हम उसको बहुवचन कहते हैं।
आँख तो आंखें हो गई तो बात बातें, रात रातें, बंदूक बंदूकें, बहन बहनें, ठीक है। तो ये अभ्यास आपको अपनी किस में करना है, नोटबुक के अंदर लिखना है। धन्यवाद बच्चों।